ये है दोस्तों दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स। लावा ने लॉन्च किया है Lava Yuva 3, ये आपको मिल जाएगा दोस्तों सात हज़ार दो सौ तीन सौ रुपये के आसपास, मतलब बहत्तर सौ के आसपास जो इसका प्राइस है। और दूसरी तरफ है इन्फिनिक्स का Smart 8 HD जो आपको मिलता है दोस्तों बासठ सौ तिरसठ सौ के आसपास। तो दोनों में एक हज़ार का फ़र्क है। इन्फिनिक्स का Smart 8 HD बहुत पॉपुलर है और लावा ने इसके टक्कर में नया स्मार्टफोन युवा 3 निकाल दिया। चलिए देखते हैं दोस्तों इन दोनों के कंपैरिजन में कौन सा सबसे बेस्ट आपके लिए रहेगा। तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए देखते हैं Smart 8 HD के साथ बासठ तिरसठ सौ रुपये में क्या क्या मिलता है। तो अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है, इसके बाद कुछ यूज़र मैनुअल है, एक कवर दिया गया है हार्ड प्लास्टिक के टाइप का, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसकी। इसके बाद जो दोस्तों टाइप सी केबल दी गई है, क्वालिटी जो है केबल की काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाती है। लेकिन लास्ट में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में एक चार्जर, जो कि एक टेन what का चार्जर है। तो चार्जर फास्ट तो नहीं दिया गया, सिंपल दस वॉट का मिलता है। तो ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स आपको इन्फिनिक्स के Smart 8 HD के साथ मिलते हैं बासठ सौ रुपये के आसपास अगर आप खर्च करते हैं इस पर। चलिए देखते हैं अगर आप अपना बजट एक हज़ार बढ़ाते हैं तो लावा के युवा 3 के साथ क्या मिलता है, दोनों में फ़र्क कितना है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं Lava Yuva 3 को, अनबॉक्स करते ही सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिल जाता है, जिसमें अंदर की तरफ कुछ यूज़र मैनुअल है और इसमें आपको घर पे बैठे बैठे ही जो है दोस्तों सर्विस मिल जाएगी अगर फ़ोन फ़ोन जो है ख़राब हो जाए। इसके बाद जो दोस्तों आपको एक कवर मिल जाता है, फ़ोन मिल जाता है, रैपर के अंदर टाइप सी केबल दी गई है, जिसकी लेंथ और क्वालिटी थोड़ी सी और ज़्यादा बेटर है, थोड़ी सी आपको थिकनेस इसकी और ज़्यादा बेटर मिल जाती है, केबल की क्वालिटी थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी है इसकी। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में एटीन what का फास्ट चार्जर। तो ये जो है दोस्तों आपको फ़र्क मिलता है, Lava Yuva 3 में चार्जर ज़्यादा फास्ट दिया गया है, उसके साथ दस वॉट का, इसके साथ अट्ठारह वॉट का। तो ये चीज़ आपको लावा के साथ जो है ज़्यादा बेटर मिल जाती है इन्फिनिक्स से। तो आपको बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं Lava Yuva 3 के साथ जो है रेट के हिसाब से जो है थोड़ा सा ज़्यादा बेटर तो मिलते हैं, बाकी इसका प्राइस भी एक हज़ार ज़्यादा है। तो देखा जाए तो इस चीज़ में दोनों सही हैं। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों फ़ोन्स का कंप्लीट डिज़ाइन दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। इन दोनों में आपको जो है लुक वाइज कौन सा बढ़िया मिलता है और क्वालिटी में कौन सा ज़्यादा अच्छा है। तो मेरे पास है इन्फिनिक्स का Smart 8 HD green type के कलर में। इसका डिज़ाइन दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका जो दोस्तों ये ग्रीन कलर, इसके अंदर आपको गोल्डन शेड देखने को मिलता है जब आप इसको लाइट में से मूव करेंगे। और आईफोन के डिज़ाइन के टाइप में जो है कैमरे दिए गए हैं, ऐसा लगता है तीन तीन कैमरे, लेकिन दो कैमरे, तीसरे में फ्लैश लाइट है। तो कुछ इस तरीके से इसमें आपको डिज़ाइन मिलता है और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे, प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है मैट फिनिश में। दूसरी तरफ दोस्तों Lava Yuva 3 का मेरे पास है ये कुछ इस तरीके से पर्पल टाइप का कलर, जो कि आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। और इस तरीके के डिज़ाइन में इसमें भी आपको कैमरे दिए गए हैं, लावा के नीचे ब्रांडिंग मिल जाती है, इसमें भी आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है मैट फिनिश में। तो क्वालिटी इसकी भी काफ़ी बढ़िया और कैमरे का डिज़ाइन इसका भी काफ़ी अच्छा है। तो दोनों थोड़ा सिमिलर टाइप के आपको मिलते हैं, बस थोड़े जो है इन्फिनिक्स के Smart 8 HD के अंदर जो है कैमरा थोड़ा और ज़्यादा बड़ा दिया गया है, इस तरीके का डिज़ाइन आपको मिलता है। और लावा के अंदर थोड़ा सा छोटा है इसके कंपैरिजन में। बाकी कलर जो है लावा का अच्छा लग रहा है और जो है डिज़ाइन जो है देखा जाए तो दोस्तों इन्फिनिक्स का ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो इन दोनों फ़ोन्स के कंपैरिजन में दोस्तों डिज़ाइन मुझे दोनों का ही सही लगा, एक का कलर बढ़िया है, दूसरे का थोड़ा सा कैमरे का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा है। आपको दोनों में पसंद कौन सा है कमेंट करके बताइएगा। चलिए दोनों को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों में डिस्प्ले की क्वालिटी आपको इसमें ज़्यादा अच्छी मिलती है। तो दोनों के अंदर आपको I P S H D plus display दी गई है साढ़े छः इंच के आसपास। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसी टाइप की मिल जाती है दोस्तों।
डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वैसे आपको दोनों के अंदर ऑन पेपर तो सेम ही दी गई है, लेकिन कलर्स वगैरह ब्राइटनेस वगैरह में कौन सा फ़ोन ज़्यादा बढ़िया है तो वो चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। रियल लाइफ में कौन सा फ़ोन ज़्यादा अच्छा लगता है चलाने में और डिस्प्ले की ब्राइटनेस में कितना फ़र्क है। तो यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर आपको दोस्तों ऐसा मिलता है, ऑन हो चुके हैं दोनों स्मार्टफोन्स। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इन दोनों फ़ोन्स में दोस्तों जो आपको ज़्यादा बढ़िया यूज़र इंटरफेस मिलता है Lava Yuva 3 के अंदर मिलता है। इसके अंदर आपको जो है दोस्तों ज़्यादा क्लीन यूआई दिया गया है, एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस कम देखने को मिलती है इसके अंदर। तो यूज़र इंटरफेस को लेकर लावा ज़्यादा अच्छा है। और दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के डिस्प्ले के अंदर आपको जो रिफ्रेश रेट मिलता है उसको भी देख लेते हैं, कितना ज़्यादा आपको कितना कम मिलता है दोनों के अंदर। तो दोनों ही के डिस्प्ले के अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो स्मूथनेस जो है दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया और एक जैसे टाइप के देखने को मिलती है आपको। तो ये चीज़ को लेकर दोनों स्मार्टफोन्स एक जैसे टाइप के आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स में चलाने में जो यूज़र इंटरफेस है वैसे जो ज़्यादा बढ़िया आपको मिलता है लावा के अंदर ही मिलता है। अब जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वो किसके अंदर ज़्यादा अच्छी है और कलर्स वगैरह ब्राइटनेस वगैरह किसमें ज़्यादा अच्छे हैं तो वो चीज़ मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ दोनों के अंदर बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो दोनों के अंदर आपको जो है पंच होल कैमरा वाला डिज़ाइन दिया गया है, एजिस बेजल्स दोनों के अंदर आपको काफ़ी कम मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों डिस्प्ले के जो कलर्स है ना वो आपको दोनों के अंदर अच्छे तो मिलते हैं, थोड़ी सी Lava Yuva 3 की डिस्प्ले जो है और ज़्यादा बेटर आपको मिल जाती है कलर्स को लेकर। इसकी डिस्प्ले रियल लाइफ में और ज़्यादा अच्छी लग रही है और ब्राइटनेस भी इसकी ज़्यादा लग रही है दोस्तों इन्फिनिक्स के Smart 8 HD के कंपेरिजन में। तो डिस्प्ले का जो साइज़ है, डिज़ाइन है दोनों के अंदर बढ़िया मिल जाता है, रिफ्रेश रेट भी दोनों में अच्छा है, लेकिन क्वालिटी में Lava Yuva 3 थोड़ा और ज़्यादा बेटर है दोस्तों इन्फिनिक्स के Smart 8 HD से। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे यहाँ पे आपको सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं दोनों के अंदर आप। नीचे की साइड से दोस्तों आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों के अंदर, टाइप सी पोर्ट है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन और पावर के बटन है, फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों में साइड में है पावर के बटन के अंदर। ऊपर की साइड से आप देखेंगे तो इस तरीके से प्लेन डिज़ाइन है। अब दोस्तों बात करें रैम और स्टोरेज की, तो इन्फिनिक्स के Smart 8 HD के अंदर आपको दी गई है तीन जी बी रैम, चौंसठ G B storage, three G B sixty four G B आपको ये मिलता है। और Lava Yuva 3 आपको मिल जाता है चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ। तो इसके अंदर आपको एक जी बी रैम ज़्यादा दी गई है, स्टोरेज डबल है लावा में, तो रैम और स्टोरेज लावा के अंदर ज़्यादा है। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का जो है थर्टीन वर्जन दिया गया है, तो लेटेस्ट वर्जन तो आपको दोनों में से किसी में भी नहीं मिलता एंड्रॉइड फोर्टीन। बाकी जो है Lava Yuva 3 में शॉर्ट अपडेट आपको जो है बॉक्स पर मेंशन मिल जाता है, इसके अंदर आपको एंड्रॉइड फोर्टीन बिल्कुल ही जल्दी मिल जाएगा। तो ये चीज़ आपको जो है इसमें थोड़ी ज़्यादा बेटर देखने को मिलती है। बाकी अभी तो दोनों के अंदर एंड्रॉइड थर्टीन ही रन कर रहा है। इसके अलावा दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है प्रोसेसर किसमें ज़्यादा बढ़िया मिलता है, कौन सा फ़ोन ज़्यादा फास्ट है, तो मैंने दोनों फ़ोन्स को जो है ना एक साथ रीस्टार्ट कर दिया और देखते हैं रीस्टार्ट टेस्ट में कौन सा फ़ोन जो है ज़्यादा बढ़िया से काम करता है, कौन सा ज़्यादा जल्दी ऑन हो जाता है। वैसे दोनों के अंदर आपको यूनिसॉक का tiger T six zero six processor दिया गया है, तो प्रोसेसर आपको दोनों के अंदर एक जैसा टाइप का मिल जाता है। दोस्तों अगर आपको मतलब थोड़े बहुत हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको रेट के हिसाब से ना मतलब परफॉर्मेंस फिर भी अच्छी मिल जाएगी, ऐसा नहीं है बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र है तो आपको दिक्कत नहीं होगी। हैवी यूज़ के अंदर तो दोस्तों प्रॉब्लम हो सकती है, बाकी नॉर्मल यूज़ के अंदर जो नहीं दोनों स्मार्टफोन्स जो है ना मतलब आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं।
और रीस्टार्ट टेस्ट में तो दोस्तों Lava Yuva 3 विनर रहा, ये ज़्यादा जल्दी ऑन हो चुका है। इसके अंदर आपको एक जी बी रैम भी ज़्यादा मिल जाती है, स्टोरेज भी इसके अंदर ज़्यादा है। बाकी कुछ एप्लीकेशंस भी जो है मैं दोनों के अंदर एक साथ ओपन करके दिखा देता हूँ। तो दोनों के अंदर आपको परफॉर्मेंस जो है अच्छी मिल जाती है, लेकिन Lava Yuva 3 जो है थोड़ा और ज़्यादा फास्ट वर्क करता है इन दोनों के कंपेरिजन में, स्पीड वगैरह को लेकर ये और ज़्यादा बेटर है। तो कुछ ऐसी सी आपको जो स्पीड देखने को मिलती है एप्लीकेशन जैसी मैंने सब ओपन करी, लावा के अंदर ज़्यादा जल्दी ओपन हो गई और रीस्टार्ट टेस्ट में भी यही विनर है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो दोनों के अंदर आपको जो है थर्टीन एम पी का मेन कैमरा मिलता है। नंबर से फ़र्क नहीं पड़ता, क्वालिटी किसमें आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है। तो कलर्स वगैरह जो है ना दोनों के अंदर आपको अच्छे देखने को मिल जाते हैं, डिटेल्स वगैरह दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया है, लेकिन थोड़ी सी डिस्प्ले की क्वालिटी और ज़्यादा बढ़िया होने की वजह से लावा के अंदर आपको एक्सपीरियंस और ज़्यादा अच्छा मिल जाएगा। तो मुझे जो है थोड़ा सा ज़्यादा बेटर कैमरा Lava Yuva 3 का लग रहा है दोस्तों, डिटेल्स वगैरह और ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाती है इसके अंदर। दोनों के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है, तो ये चीज़ दोनों के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है और इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। लेकिन लावा के अंदर आपको जो है दोस्तों युवा थ्री के साथ चार्जर ज़्यादा फास्ट मिलता है, तो ये चीज़ आपको इसमें ज़्यादा अच्छी मिलती है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं आपके लिए इन दोनों में से जो है कौन सा स्मार्टफोन ज़्यादा बढ़िया है। तो देखिए दोस्तों दोनों के अंदर आपको जो Features मिलते हैं सेम टाइप के मिल जाते हैं, सेम रिफ्रेश रेट दिया गया है, डिस्प्ले का डिज़ाइन भी सेम है, साइज़ भी सेम है और बैक साइड से डिज़ाइन की क्वालिटी भी एक जैसी मिल जाती है, बैटरी भी दोनों के अंदर बराबर है, ज़्यादातर चीज़ें दोनों में एक जैसी है, प्रोसेसर भी सेम दिया गया है। लेकिन दोस्तों इन्फिनिक्स के Smart 8 HD से Lava Yuva 3 जो है तीन चार चीज़ों में क्वालिटी वाइज और ज़्यादा अच्छा है। एक तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, दूसरा इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा दी गई है, एक जी बी रैम ज़्यादा है और दोस्तों स्टोरेज भी डबल है इसके अंदर एक सौ अट्ठाईस जी बी। तीसरा इसके अंदर आपको चार्जर ज़्यादा अच्छा मिलता है और चौथा इसके अंदर आपको कैमरे की परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। और पांचवी खूबी Lava Yuva 3 की ये भी है, इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस ज़्यादा अच्छा दिया गया है। और छठी खूबी दोस्तों ये मिलती है, इसके अंदर आपको स्पीड वगैरह थोड़ी सी ज़्यादा बेटर मिलती है। तो इन दोनों के कंपैरिजन में थोड़ा सा देखा जाए तो quality wise Lava Yuva 3 ज़्यादा बेटर है इन्फिनिक्स के Smart 8 HD से। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको दोनों में कौन सा अच्छा लगा कौन सा नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। बाकी दोस्तों चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।